सुषान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीजे बहार निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्व्यू पढ़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वह फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे अभी आपको बताऊंगी के मुवी माफिय ने नाख की सिर्फ उनको बैंड किया था सिस्टेमाटिक डिस्मेंटिलिंग कैसे कत्रा कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो ब्लाइन आइटम आप इसलिए हैं क्योंकि आप जब जूट लिखना होता है अगर उसकी जो डिस्क्रिप्शन होती है जैसे मेरे बारे में लिखा जाएगा कि जिस लड़की के गुंगराले बाल है जिसको नैशनल आवर्ड मिला हुआ है साइकॉटिक है इस तरह से जो की मनाली से डिस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा 22 फर्बरी 2019 को मुंबई मिरर लिखता है कि पार्टी में तमाशा करने के बाद सुषांत ने कांच की बॉटल एक डिरेक्टर के सर पे दे मारी 18 अक्टूबर 2018 को डियने लिखता है कि सुषांत ने अपनी को एक्टर का रेप किया और वो मीटू के चलते अब जेल जा सकता है और ऐसी ना जाने कितने अंगिनत जूट और ये जो बुद्धी जीवी जर्नलिस्ट है ये जो चील का हुए गिद है जो मुवी माफिया के प आपको पता है उसी राचार सीनिय जर्नलिस्ट ने मेरे खिलाफ एक गिल्ड बनाई एलान किया गया कि इसकी फिल्म को बैं किया जाए फ्लॉप किया जाए आपको तीन हजार जर्नलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी इमोशनल लिंचिंग करते हैं स इस अन्याय की बुनियात पर खड़ा है और कभी आवाज ने उट आप ये पढ़ते हैं चटकारे लेते हैं कभी आपने सोचा है कि कभी नेपो किड्स के बारे में ये क्यू नहीं लिखा जाता है तो ये अन्याय का फंदा किसी दिन आपके बच्चों के गले में लटका मिल इसलिए जब तालियां बजेगी और सीठियां बजेगी तब आपको पता चलेगा कि क्या गुजरती होगी